Hello friends and welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए अमेजिंग से किचन टिप्स एंड रेसिपीज़ लेके आई हूँ जो आपका काम तो आसान करते ही है, साथ ही में आपका वक्त भी बचाते हैं और पैसे भी। थोड़ी सी भी अगर वीडियो पसंद आए फ्रेंड्स तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए, वो भी घंटे के साथ, ये बिल्कुल भी फ्री है। तो चलिए देर नहीं करते हैं, लेट्स स्टार्ट. चलिए फ्रेंड्स टिप नंबर वन देख लेते हैं। तो रोटी तो हम रोज़ ही घर पे बनाते हैं, बट कई लोगों की रोटी फूलती नहीं है, चिपक जाती है, ठीक से बनती नहीं है। नॉन स्टिक पे हम बनाते हैं तो आसानी से रोटी बन तो जाती है, बट फूलने की प्रॉब्लम फिर भी रहती है। बट आज मैं आपको नॉन स्टिक पे नहीं, तवे पे रोटी बनाना बताऊंगी, क्योंकि रिक्वेस्टेड टिप है, और कैसे आपको आँच रखनी है ये भी मैं पूरा बताऊंगी। और ये रोटी एकदम फुली फुली सॉफ्ट बनेगी, गारंटी है मेरी। ये वीडियो देखने के बाद आप समझ जाओगे। तो सबसे पहले हम ये जो तवा है ना, उसको हम नॉन स्टिक बनाएंगे। कैसे बनाएंगे, तो ये जो गेहूं का आटा इस तरह से आप डाल दें, जैसे कि मैं वीडियो में बता रही हूँ। गैस को मैंने ऑलरेडी ऑन कर लिया है, ये देख सकते हैं गेहूं का आटा धीरे धीरे ब्राउन होने लग गया है। तो आप ले लीजिए कोई भी ब्रश या टिश्यू पेपर या न्यूज़पेपर या कोई भी कपड़ा, इस तरह से आपको फैला देना है आटा, और बस अब इस आटे को आपको निकाल लेना है। तो देखिए मैंने सारा आटा निकाल दिया है, नॉन स्टिक तवा हमारा रेडी है। रोटी डाल दीजिए, फ्लेम अभी एकदम स्लो रखिएगा। ये देखिए धीरे धीरे इस तरह से बबल्स आना शुरू हो गया है, रोटी भी एकदम अच्छी तरह से घूमने लगी है, देख सकते हैं। अब ये देखिए वाइट वाइट हो गया, तब आपको रोटी को घुमा लेना है और फटाफट से आंच को फास्ट कर लेना है। अब पीछे के साइड है ना थोड़े स्पॉट्स आने चाहिए ब्राउन ब्राउन, तो उतने करना है। आप चाहे तो चिमटा का भी यूज़ कर सकते हैं, मुझे आदत है इसलिए मैं इसी तरह से कर रही हूँ। तो ब्राउन स्पॉट आने तक आपको इस तरह से फास्ट पे रखना है और फास्ट गैस पे ही आपको रोटी को उल्टा करके डाल देना है। और ये देखिए रोटी फुली फुली रेडी है, एकदम सॉफ्ट phulka roti रेडी है। तो बिगनर्स के लिए भी ये टिप बहुत ही काम की है फ्रेंड्स। चलिए एक और बता देती हूँ। धीमी आंच पे आप रोटी को डाल दें और इसको होने दें जब तक कि ऊपर का लेयर इस तरह से थोड़ा फुला फुला ना लगे। इसके ऊपर मैं घी लगा देती हूँ और ये देखिए इसको टर्न कर लीजिए। देखिए वाइट वाइट हो जाए तब आप उसको टर्न करके फास्ट कर लीजिए। ये देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है। और पीछे आपको डार्क स्पॉट्स आने चाहिए, थोड़े थोड़े स्पॉट्स आ जाने चाहिए ब्राउन ब्राउन। तो उस तरह से बाद में आप फास्ट आंच पे ही इसको उल्टा करके डाल दीजिए। तो ये देखिए रोटी रेडी है, बिगनर्स के लिए भी है और तवे पे भी आप आराम से इस तरह से रोटी लगा सकते हैं। अगर आपको लगे कि फिर से चिपकने लगी है रोटी तो फिर से थोड़ा सा आटा डाल के आप उसको निकाल दें और रोटी भी एकदम सॉफ्ट और नरम रहेगी और फूली फूली बनेगी, वो भी तवे पर। कैसी लगी ये टिप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स अगली टिप भी डेफिनेटली आपको पसंद आएगी। तो आज मैं बिना घी, बिना ऑयल, बिना बटर के आपको काजू रोस्ट करने का एक बहुत ही अच्छा तरीका बताऊंगी।
और यहाँ मैंने ले लिया है एक कढ़ाई में नमक। ये नमक मैं बार बार यूज़ करती हूँ, ठंडे होने के बाद फिर से मैं उसको एक डब्बे में भर के रख लेती हूँ। आप नमक को जितनी चाहे बार उतनी बार यूज़ कर सकते हैं। तो इसको गर्म होने देते हैं, दो मिनट में ये गर्म हो जाएगा। हल्का ही गर्म करना है फ्रेंड्स, और मीडियम आंच पे ही मैं इसे कर रही हूँ। ये देखिए फ्री फ्लोइंग हो गया है नमक। तो तभी हम इसमें डाल देंगे काजू। तो बिना घी, बिना ऑयल, बिना बटर और बिना नमक, नमक तो हमने अंदर डाला है बट काजू में हम नमक नहीं डालेंगे, ये सॉल्टी भी हो जाएंगे और बहुत ही अच्छी तरह से अंदर तक सिकेंगे। फ्रेंड्स एक बार ये ज़रूर ट्राई करना, इस तरह से आप काजू को सेकें। ये देखिए दो मिनट आपको सिर्फ सेकना है। ये हल्के हल्के इस तरह से जब ब्राउन आपको दिखने लगे, एकदम हल्के हल्के आपको वैसे जि, जि, जितना ब्राउन करना है उतना आप कर सकते हैं। फिर आप फटाफट से इस तरह से आप निकाल लीजिए। ये देखिए जो हम पूरी तलते हैं ना उसमें निकाल दीजिए ताकि नमक नीचे आ जाए और आपको सिर्फ और सिर्फ काजू मिल जाए। तो एकदम करारे क्रिस्पी रोस्टेड काजू रेडी है, वो भी विदाउट घी बटर ऑयल। बहुत ही टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स और अपने आप ये सॉल्टी भी हो जाते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए फ्रेंड्स अगले टिप भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। तो हम इन चीज़ों का यूज़ करते हैं, जैसे वाइपर है, ब्रश है, टूथब्रश है, किचन की सफाई करने के लिए, घर की सफाई करने के लिए। बट ये ब्रश का भी साफ़ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये ही गंदे होंगे तो कैसे आप फिर चीज़ों को साफ़ करेंगे? साफ़ करेंगे फिर भी वो आधी अधूरी ही कहलाई जाएगी। तो इसको साफ़ करने का तरीका ये है, पानी ले लिया है, इसमें मैंने एक ढक्कन विनेगर डाल दिया है और आधा चम्मच मैं यहाँ डाल दूँगी बेकिंग सोडा। जी हाँ फ्रेंड्स, और पानी मैंने नॉर्मली लिया है क्योंकि प्लास्टिक की चीज़ें हैं इसलिए नॉर्मली लिया है। मैंने थोड़ा सा बेकिंग सोडा और डाला है, मुझे थोड़ा कम लग रहा था। और आपको इसको डिप करके 15 से 20 मिनट छोड़ देना है। इससे क्या होगा, गंदगी फूल जाएगी। 15 से 20 मिनट बाद आपको क्या करना है, ब्रश को इस तरह से जैसे मैं कर रही हूँ ना, टब में ही आपको करना है और एक दूसरे, एक ब्रश से दूसरे ब्रश को साफ करना है। ये देखिए सारी गंदगी फूली होती है तो फटाफट से वो निकल जाती है। तो इसको साफ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हाइजीनिक लेवल अगर आपको मेंटेन करना है, स्पेशली इस टाइम पे जहाँ अभी हमें बहुत ज़्यादा साफ़ सफाई की ज़रूरत है, तब आपको ये सारे ब्रशेस को भी साफ़ करना ज़रूरी है। ये देखिए जो बड़ा ब्रश है उसको मैं छोटे टूथब्रश से साफ़ कर रही हूँ और अंदर की साइड जहाँ आप अभी जाके देख लो आपके किचन में कि वो ब्रश कितने काले हो चुके हैं या अंदर कितनी मैल भरी है, तो उसको साफ़ करो। ये देखिए मेरा कितना साफ़ हो रहा है फ्रेंड्स। और फिर बड़े ब्रश से मैं छोटे टूथब्रश को भी साफ़ कर रही हूँ। मैंने अभी गैस को साफ़ किया है तो काफ़ी गंदा हो चुका था मेरा ब्रश और इस तरह से मैं साफ़ कर लेती हूँ। फिर मैं बर्तन धोने का जो लिक्विड है उससे मैं एक बार इसको साफ़ कर लूँगी, क्योंकि ये बेसिकली हमेशा वाइट कलर या ऐसे लाइट कलर में ही आते हैं तो काफ़ी गंदे हो जाते हैं, काले काले निशान पड़ जाते हैं और वो मैल जम भी जाता है। तो आप जैसे बर्तन धोते हैं ना उस तरह से इसको भी जब भी आप यूज़ करें वैसे भी धोएंगे ना तभी भी ये साफ़ रहेंगे।
बट एटलीस्ट दस दिन में या एक हफ़्ते में एक बार आप इस तरह से विनेगर और सोडा डाल के धोइए, ये एकदम क्लीन हो जाएँगे। क्योंकि साफ़ चीज़ों से अगर आप चीज़ों को साफ़ करते हैं तो वो अच्छी तरह से साफ़ होंगे। गंदे चीज़ों से करेंगे तो कितना भी साफ़ करें बट वहाँ गंदगी लग ही जाएगी। तो देखिए वाइपर भी एकदम क्लीन हो चुका है, यहाँ कितना मैल और डर्ट था। तो इस तरह से आप साफ़ करें और ब्रश है, वाइपर है, ये लंबे समय तक अच्छी तरह से चलते हैं। कैसी लगी टिप कमेंट करें। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की अमेजिंग टिप्स एंड रेसिपी? आपके पास कोई सजेशन हो, फीडबैक हो, कोई टिप या रेसिपी हो तो मुझे लिख के ज़रूर भेजिएगा। पसंद आए थोड़ी सी भी वीडियो तो लाइक कीजिएगा, उससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और भी अच्छा काम करने के लिए। शेयर कीजिएगा ताकि दूसरों को भी ये वीडियो देखने का मौका मिले और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, वो भी घंटी के साथ, ताकि आपको सारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। Till then take care, bye bye.